रूस युक्रेन के एक के बाद एक इलाकों पर तेजी से कबजा करता जा रहा है और युक्रेन को उसके मददगार जरुरत के वक्त हथियार तक नहीं दे पाए अमेरिका जैसे बड़े और ताकत और समर्थक होने के बाद भी युक्रेन युद्ध के मैदान में लगातार कमजोर हुआ है हाला कि देखने में ये भलही युक्रेन की कमजोरी दिखे लेकिन यदि युक्रेन हारता है और युद्ध में पिछड़ता है तो ये कहीं न कहीं अमेरिका की रणनितिक हार होगी दरसल ये साफ है कि युक्रेन को अमेरिका का समर्थन मिला हुआ है और अमेरिका उसे सेने हथियारों से लेकर हर तरह की मदद दे रहा है बस कमी सिर्फ इतनी है कि जब यूकरेन को मदद की जरूरत होती है उस वक्त उसके पास मदद नहीं पहुच पाती हाला कि अंदर ही अंदर यूकरेन को भी इस बात का एसास जरूर हो गया है कि अमेरिका कहने के लिए भले ही संपन और टाकतवर देश है लेकिन यूकरेन की जरूरत के वक्त वो असल में उसकी मदद नहीं कर पारा नहीं तो एक समय युद्र के मैदान में बढ़त बनाय हुए यूकरेन की ऐसी हालत कभी न होती कि रूस एक के बाद एक यूकरेनी इलाकों पर कबजा करता जाए यूकरेन का एक दूसरा मददगार विटेन तो लगभग गायब साही रहा बड़े नाम वाले देशों ने भले ही यूकरेन की परयाप्त मदद न की हो लेकिन कई नेटो सहयोगी देशों ने यूकरेन को काफी हिम्मत आप अब एक नेटो सहयोगी एस्टोनिया यूकरेन की मदद के लिए उसकी धरती पर सेना भेजने पर विचार कर रहा है इससे पहले फ्रांस की राष्टपती इमेनुल मैकरो भी ऐसा विचार ब्रेक्ट कर चुके हैं एस्टोनिया का आगे आना इस ये भी बहुत महत्तपूर है क्योंकि वो रूस के साथ 545 मिल की सीमा साजा करता है और वो गैर लड़ाकों भूमिकाओं के लिए पश्मी युक्रेन में सेना भेजने को लेकर गंभीरता से विचार कर रहा है एस्टोनियाई राष्टपती के राष्ट्रिय सुरक्षा सलाकार मैडिस रोल ने इसी हपते ये जानकारे दी है रोल ने कहा कि हमें सभी संभावनाओं पर गौर करना चाहिए उनके मताबिक युक्रेन के मदद की बात को हमें सिर्फ दिमाग तक सिमित नहीं रखना चाहिए कि हम क्या कर सकते हैं उन्होंने साफ शब्दों में कहा के स्टोनिया व्यापक नेटो मिशन के हिस्से के रूप में होने वाली किसी भी तैनाती को प्राथमिक तादेगा उनके मताबिक ये प्रयास एक व्यापक संयुक्त ताकत और दिर्ध संकल्प को दिखाएगा रोल के बयानों को बर चड़कर युक्रेन का साथ देने वाले नए बयानों के रूप में देखा जा रहा है इससे पहले मैकरॉ पहले ऐसे रखनी थे जिन्होंने युक्रेन की धर्ती पर नेटो सेनकों के तैनाती की संभावना जताई थी उनके विचारों को नेटों के बाल्टिक सदस्यों का समर्थन मिला था मैकरॉ अभी भी अपने बयान पर कायम है उन्हों इस महीने की शुरुवात में भी कहा कि अगर रूसी सेना अग्रिम पंक्ती में घुस्ती है तो फ्रांस युक्रेन में सेना भेजने पर विचार करेगा मार्च में पुलैंड के उपविदेश मंत्री आंद्रे सजेना ने भी कहा था कि यदि युक्रेन पर बंबारी के लिए रूस मित्र देशों के हवाई एक शेतर का इस्तमाल करता है तो उनका देश उन रूसी मिसाईलों को मार गिरा सकता है जर्मन राजनितिक नेताओं ने इस महीने इसी तरह का एक प्रस्ताव दिया था जिसमें सुझाया गया था कि पोलेंड और रोमानिया में अस्थित नेटो वायू रक्षा प्रोनाली युक्रेन में लगबग 45 मील तक एक सुरक्षिक शितर बना सकती है आपको बताते कि कुछ बिटिश और फ्रांसीसी सैनिक पहले से युक्रेनी सैनिकों की सहायता के लिए युक्रेन में मौजूद है युक्रेन के साथ खड़े होने वाले और उसे सैन्ने हत्यार देने वाले देशों को रूस ने चेतावनी भी दी है रूसी दाजपधी का रहले के प्रवक्ता दिमित्री पैस्कोव ने कहा कि हमने बार बार कहा कि नेटो देशों की सेना दौरा इस युद्ध में हस्तक्षेप से भारी खत्रा पैड़ा हो सकता है रूस ने इसे उकसावे वाला कदम बताया है रूस का कहना है कि वो इसे बहुत गौर से देख रहा है